खुश रहिए, प्यार बांटिए। जनाब की टैगलाइन, जनाब की वन लाइन की तो धज्जियाँ ही उड़ गई। और ये धज्जियाँ हमने नहीं, ये धज्जियाँ उनके अपने ने ही उड़ाई है। सो आइए पॉडकास्ट में पूरी बात करेंगे, इसलिए पॉडकास्ट को एंड तक ज़रूर सुनना। और दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता ही है कि नवरात्र चल रहे हैं तो सोसाइटी में फंक्शन हो रहा है, इस वजह से बैकग्राउंड में आपको थोड़ी सी डिस्टर्बेंस हो सकती है, काइंडली एडजस्ट। तो आइए इसी के साथ करते हैं आज का रिएक्शन शुरू। चैनल में न्यू है तो सब्सक्राइब बिल्कुल करें और ज़्यादा पसंद आए तो लाइक एंड शेयर भी कर दें। तो जैसा कि थोड़े दिनों पहले आपने देखा था किस तरीके से क्रेजी कज़न, जिनको क्रेजी कज़न भी कहा जाता है, यानी कि आमिर जनाब के मुंह बोले नहीं, मामा बोले भाई, यानी कि मामा के बेटे, उन्होंने थोड़े दिन पहले बैक टू बैक दो ऐसी वीडियोस बनाई जिसकी वजह से जनाब और मैडम और पूरी की पूरी फैमिली को बहुत ज़्यादा ट्रॉलिंग का सामना करना पड़ा, क्योंकि उन्होंने पहले तो नानी की पोल पट्टियाँ खोली, नानी की वीडियो रिलीज़ करी, लीक करी और उसके बाद उन्होंने इनडायरेक्टली वे में जनाब को धमकी भी दी। तो आखिर ये कज़न चाहते क्या हैं? क्योंकि जब इनकी मर्ज़ी आती है इन्हें अचानक से अपना भाई याद आ जाता है और जनाब से इन्हें प्यार मोहब्बत हो जाती है, और वहीं पे जब इनकी खोपड़ी ठनकती है तो इन्हें तुरंत जनाब से नफरत भी हो जाती है। इसीलिए आजकल आपको इनके कैप्शन पे देखने को मिलेगा, खुश रहिए नफरत बांटिए। ऐसा नहीं है कि नफरत हमेशा रहती है, अभी चार दिन बाद आप दोबारा चेक करना, ये वापस से हो जाएगी कि खुश रहिए और प्यार बांटिए। तो इनका जो भाई का प्यार है ना, वो कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग चेंज होता रहता है। तो आज तो क्रेजी कज़न बहुत ही ज़्यादा खुश नज़र आ रहे थे, वो भी इसी क्योंकि उन्हें मिली है नई चमचमाती हुई वाइट कलर की कार। और क्रेजी कज़न के लिए ये कार कोई हेलीकॉप्टर से कम नहीं है, क्योंकि I think cycle पे चलने वालों को अगर कार मिल जाए तो उनके लिए वो एक बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है। और गांव देहात जैसी जगह में लोगों के लिए कार लेना अपने आप में एक बहुत बड़ी लग्जरी होती है और लोग इस चीज़ को लेना चाहते हैं। हर इंसान का ये सपना होता है गांव में रहने वाला, या हर उस मिडिल क्लास फैमिली का, या हर उस फैमिली का ये सपना होता है जिनके पास चार पहियों पे चलने वाली गाड़ी नहीं होती, तो उनके लिए एक बहुत बड़ा ड्रीम होता है कि हमने सडनली चार पहियों पे चलने वाली गाड़ी ले ली। तो क्रेजी कज़न बहुत ही खुश नज़र आ रहे हैं और उन्होंने शॉर्ट वीडियो भी शेयर की है अपनी, जिसमें अपनी गाड़ी की चाबी पकड़ते हुए और तो और गाड़ी को ड्राइव करते हुए भी शॉर्ट डाला हुआ है। तो सबसे पहले लोगों के दिमाग में क्वेश्चन ये आया कि इस क्रेजी कज़न के पास इतने पैसे आए कहाँ से कि इसने नई चमचमाती हुई कार ले ली। उसके बाद लोगों ने लिंक्स करने शुरू करे और लिंक करते करते लोग पहुँच गए जनाब के पास और जनाब की उस वीडियो के पास जो अभी थोड़े दिन पहले ही रिलीज हुई थी। बहुत से लोग ये अज्यूम करने लगे कि ऐसा तो नहीं कि जनाब से इनका कोई सेटलमेंट हुआ है या वीडियो डिलीट करने के लिए इन्होंने जनाब से मांगे हैं पैसे या फिर मांगी है कार। वेल, इनसाइड स्टोरी क्या है, इस कार का मेन सोर्स क्या है, कहाँ से ये कार आई है, ये तो हम डंके की चोट पे नहीं कह सकते क्योंकि हम वहाँ पे रहते नहीं हैं। वैसे क्रेजी कज़न ही खुद ही तीन चार दिन में बता देंगे कि कार उन्होंने ली कहाँ है। फिलहाल तो वो अपनी कार के मज़े ले रहे हैं और ज़्यादा दिन तक वो अपनी बातें अपने पेट में डाइजेस्ट कर भी नहीं पाते हैं।
जहां उनकी थोड़ी सी दोबारा से अनबन हो गई जनाब से, वो वापस से आके वीडियो में कुछ ना कुछ ऐसा बता ही देंगे कि जिसकी वजह से जनाब और मैडम का फिर से हो जाएगा पचका। तो मैं तो जाते जाते यही कहूँगी कि ऐसे रिश्तेदारों से बहुत ज़्यादा दूरी बना के रखनी चाहिए और अपने घर की प्राइवेट बातें, पर्सनल बातें घर से बाहर कभी भी आने नहीं देनी चाहिए, क्योंकि ऐसे ही कुछ रिश्तेदार होते हैं जो आपकी बातों में नमक मिर्च लगा के आपके आस पड़ोस में बताते हैं और फिर वो बातें हर घर में सुर्खियों का विषय बन जाती है। पर अगर देखा जाए तो ऐसा कोई घर नहीं है जिसका कोई पास्ट ना हो या जिस घर की कोई इनसाइड स्टोरी ना हो। हाँ, पर इतनी बुरी और इतनी डर्टी स्टोरी सब घर की नहीं होती, बट कुछ कुछ चीज़ें सब घर की होती हैं। लेकिन ऐसे टॉक्सिक रिश्तेदारों को ना मुंह लगाना चाहिए, ना ही उनको घर में बुलाना चाहिए। तो भाई अब तो सुधर जाओ, क्यों ऐसी हरकतें कर रहे हो, क्यों इतने मज़े ले रहे हो, क्यों इंजॉय कर रहे हो? वैसे ही इतनी अफवाहें फैला चुके हो, वैसे ही आप कलयुग के नारद मुनि बन चुके हो। खैर नारद मुनि तो फिर भी बहुत अच्छे थे, वो कम से कम सही चीज़ों की खबर इधर उधर देते थे। आपकी खबर में तो ना तो सच्चाई होती है ना ही कुछ होता है। आपकी खबर में होती है फ्रस्ट्रेशन, आपकी खबर में होता है एंगर, जो आप अपने ही भाई के लिए उगलते हो, वो भी लोगों के पास जाके। चलो भाई को छोड़ो, आपने अपनी दादी को नहीं छोड़ा, उनको भी नहीं छोड़ा, आपने अपनी भाभी को नहीं छोड़ा, मतलब परिवार के किसी सदस्य को तो छोड़ दो। अपनी कन्वीनियंट के अकॉर्डिंग ये क्रेजी कज़न कुछ भी करते हैं और जनाब और मैडम की धज्जियाँ उड़ाने में ना फिफ्टी परसेंट हाथ इन्हीं का है। तो क्या वाकई में जनाब ने इनको गाड़ी दिला दी है? क्या वाकई में सेटलमेंट के नाम पे जनाब से पैसे ऐंठे गए हैं? लगता तो नहीं कि जनाब इतने हल्के फुल्के हैं, वो भले ही खाली ज़्यादा रहते हों लेकिन जुबान से वो खाली नहीं है। उन्होंने अच्छी खरी खोटी सुनाई होगी। पैसे देने में तो वो कंजूस लगते ही हैं, वो अपने पैसे अपने व्लॉगिंग के लिए अटरम सटरम यूज़ के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मुझे नहीं लगता कि इतना बड़ा दिल वो रखते हैं कि वो किसी को कार गिफ्ट कर दें। क्योंकि अगर अपनों के लिए करने वाली ही बात होती तो सबसे पहले वो नानी जिस घर में जिस हाल में रहती है ना, उन चीज़ों को रिनोवेट करवाते, बहुत सारी ऐसी चीज़ें करवाते जो अच्छी लगती करने में। लेकिन इतना बड़ा अमाउंट किसी को देना, इतना बड़ा जिगरा तो जनाब और मैडम के अंदर नहीं है। तो ये सिर्फ अफवाहें हो सकती हैं या क्रेजी कज़न का अगला एक नया पैंतरा हो सकता है वापस से लाइमलाइट में आने का। लगता है इन्हें बड़ा अच्छा लगता है लाइमलाइट में आने का। कोई बात नहीं, आपकी ये मुराद पूरी होती रहेगी। आप एक और वीडियो तो डालो, हम तो इंतज़ार कर रहे हैं कब आप एक नई वीडियो डालोगे और कब फिर वो वीडियो पे वीडियो बनेगी। वेल, ये था मेरा आज का एक रिएक्शन। I hope आपको पसंद आएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें and thanks for watching EarthMom Dehradun.